हे गाइस, हेलो, हाय, सत श्री अकाल, नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में welcome है। और आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है इवनिंग से। अभी शाम का टाइम है, मैं कुछ मतलब एक रेसिपी बनाने वाली हूँ, वो अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। I hope आपको पसंद आएगा। तो आइए आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं।
मैंने यहाँ पे थ्री Potato लिया हुआ है, मैं इनको पील कर लूँगी पहले तो, और फिर मुझे इनको अच्छे से वॉश कर लेना है और फिंगर्स की शेप में मुझे इनको कट करना है। एक्चुअली आज मैं यहाँ पे बना रही हूँ Chilli potato. ये रेसिपी बहुत ही इजी है, फटाफट आप बना सकते हो और बहुत ही स्वादिष्ट बनता। देखिए एक आलू में से इस तरीके से थ्री स्लाइस हमको कट करना है और इसे फिंगर की शेप का इस तरीके से कट कर लेना है। और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं, मिनटों में बन के रेडी हो जाते हैं। आज हुआ कुछ ऐसा क्योंकि सुबह से मैंने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया था, मेरा मन नहीं था आज कुछ भी करने का, तो मैं बनाने लगी शाम को। मैंने सोचा चलो रिकॉर्ड करती हूँ और आपके साथ शेयर करती हूँ। मैंने Potato को सबको कट कर लिया और मैं इसको पानी में ऐड कर दूँगी because potato काला हो जाएगा हम उसको ऐसे ही रखेंगे तो, इसलिए मैंने पानी में ऐड कर दिया उसको। और मैं यहाँ पे ऑनियन भी कट कर लूँगी, ग्रीन चिल्ली सब मैं इस तरीके से कट करके रख लूँगी। और अभी मैं यही बना रही हूँ, इसके बाद मुझे चाय भी बनाना है। राम भी अभी ऑफिस से आने ही वाले हैं, वो भी आ जाएंगे तो फिर साथ में चाय पियेंगे शाम का।
मैंने ये सब स्लाइस में कट किया है, ऑनियन को भी, ग्रीन चिल्ली को भी मैंने इस तरीके से स्लाइस में कट किया है और टमाटो को भी। ये सबको रेडी कर लिया। आइए आगे बनाना स्टार्ट करते हैं।
अभी पानी में से इनको अलग निकाल लेना है। ऐसा एक बर्तन ले लीजिए बड़ा सा और पानी में से अलग कर लीजिए। और मैंने इस पे इसमें ऐड किया कॉर्नफ्लावर। आप चाहो तो इसमें राइस फ्लावर भी ऐड कर सकते हो, मैदा भी इसमें ऐड कर सकते हो, बट मैंने कॉर्नफ्लावर ऐड किया ओनली दो चम्मच। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपके Potato पे हल्की सी कोटिंग आ जाए, सिर्फ हमको इतना ही करना है। ये रेडी हो चुका है। मैंने कढ़ाई लिया है, उसमें ऑयल मैंने हाई फ्लेम पे गरम कर लिया और मैं अभी Potato को ऐड कर दूंगी। हाई फ्लेम पे हमने ऑयल गरम किया, बट Potato ऐड करने के बाद हमें फ्लेम को लो ही कर देना है। लो फ्लेम पे इनको हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। और ये बहुत ही क्रंची बन के रेडी होता है, बट हमें थोड़ा सा इसमें छः सात मिनट लग जाएगा फ्राई होने में यहाँ पे Potato को, because हमको स्लो गैस पे पकाना है इसलिए। देखिए कलर आ गया है यहाँ पे हल्का सा, और अभी मैं इनको निकाल के साइड में कर लूँगी। बस इतना ही हमें कलर चाहिए इसका।
निकाल के आप इन्हें साइड में रख लीजिए और ये बहुत ही क्रंची बन के रेडी हुए थे। मैंने यहाँ पे पैन लिया, मैंने उसमें रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। इसको भी हाई फ्लेम पे मैंने गरम किया है। इसमें मैं स्लाइस किया हुआ ऑनियन ऐड करूँगी। और मैंने इस तरीके से स्लाइस में ही सब कट किया है। लो फ्लेम पे हमें इनको गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। ग्रीन चिल्ली भी मैंने स्लाइस में ऐड किया था, वो भी मैं ऐड कर दूँगी इसमें। मैंने ढेर सारा ग्रीन चिल्ली डाला है, इसमें टमाटो मैं ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हो। कैप्सिकम, कैबेज वो सब आप इसमें ऐड कर सकते हो, बट मैंने वो सब नहीं किया। इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कीजिए, कुटा हुआ काली मिर्च ऐड कीजिए, चिल्ली फ्लेक्स ऐड कीजिए ढेर सारा, क्योंकि Chilli potato बन रहा है इसलिए मैंने इसमें इतना सारा चिल्ली डाला है। और ये बहुत ही स्पाइसी बना था, बहुत ही स्वादिष्ट था। मैं इसमें टमाटो केचप ऐड करूँगी। हमें इसका एक सॉस बना के रेडी कर लेना है। टमाटो केचप मैंने ऐड किया है। अभी मैं इसमें रेड चिल्ली सॉस मैंने ऐड किया है। मैंने सोया सॉस भी इसमें ऐड कर दिया है। और अभी मैं इसमें विनेगर ऐड करूँगी। हमें एक अच्छा सा सॉस बना के इसका रेडी करना है। विनेगर आपके पास नहीं है तो आप लेमन जूस भी इसमें ऐड कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक दो सेकंड के लिए पका लेना है इस तरीके से। मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया क्योंकि मुझे ऐसा ही सॉस बना के रेडी करना है। और ये सॉस बन के रेडी हो गया। पोटैटो कर दीजिए इसमें ऐड और इसको कर लीजिए अच्छे से मिक्स। मिक्स करना है एक मिनट के लिए इसको इस तरीके से चलाते हुए। फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो ही रखा है। इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। सारा जो ये हमने सॉस बनाया था पोटैटो के अंदर ये अच्छे से कोट हो जाए सारा। पोटैटो के अंदर इस सॉस का फ्लेवर आ जाए अंदर तक। इस तरीके से हमें इसको मिक्स करना है और बहुत ही क्रंची है ये। लुक एट दिस, कितना अच्छा कलर आया है ना। इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। वेरी सिंपल ये रेसिपी और बहुत ही स्वादिष्ट बना था।
देखिए मिक्स हो चुका। अभी मैं इस पर ढेर सारा हरा धनिया ऐड कर दूँगी और कर लीजिए इसको सर्व। Chilli potato बन के रेडी हो गया है। मैं इसको सर्व करूँगी। और अब कलर देखिए इसका, इसका सॉस कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। अगर आप ये रेसिपी बना रहे हो तो इसको गरम-गरम ही खाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये गरम-गरम। अगर आप ठंडा करके खाओगे पोटैटो फिर सॉफ्ट हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। गरम-गरम में क्रंची बन के ये रेडी होता है, गरम ही खाइएगा, आपको ये पसंद आएगा। लुक एट दिस, कितना अच्छा कलर है ना। तो आप इसको इंजॉय कीजिए। पता है आज क्या हुआ, मैं तो ये बना के ही हटी थी, राम ऑफिस से आए और वो समोसा लेके आए थे। बट अच्छा है वो मैंने थोड़ा मतलब थोड़ा ही समोसा लेके आए थे, क्योंकि मैंने पहले ही बना लिया था, उन्होंने बताया नहीं था कि मैं कुछ लेके आ रहा हूँ। वो समोसा लेके आए, हमने Chilli potato और समोसा सबको साथ में ही खाया था। तो ये समोसा मेरे हस्बैंड बाहर से लेके आए थे। और तभी Chilli potato खाया, समोसा खाया। इन सब के बाद एक एक कप चाय तो बनता है। मैंने बनाया उसके बाद चाय, अपना स्पेशल चाय, जिंजर चाय, बहुत ही अच्छा मुझे लगता है अदरक वाला चाय। मैं यहाँ पे चाय को सर्व कर लूँगी। इसके बाद हमने पिया था चाय, क्योंकि ऐसे मतलब स्पाइसी ऑयली खा के मेरा तो मन होता है वही चाय पीने का, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है चाय। और उसके बाद ढेर सारे मतलब वही सब बर्तन, कितना सारा किचन मेरा गंदा हो गया बनाने में। यहाँ मैं ये दूध गर्म करके रख दूँगी, क्योंकि बच्चों को मैंने शाम को मैं एक्चुअली दूध देती हूँ उनको, बट उन्होंने आज समोसा खा लिया था एक एक, फिर उन्होंने दूध नहीं पिया था, हम लोगों ने ही सिर्फ चाय पिया था। और मैं यहाँ पे अपने सारे बर्तन वगैरह सब वॉश कर लूँगी, क्योंकि बर्तन को मैं हमेशा ही आप लोगों से बोलती हूँ, मैं हमेशा तुरंत ही वॉश कर देती हूँ, वरना फिर वो चैटी आ जाता है, मक्खी आ जाता है, गंदा किचन मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
मेरा सब काम हो चुका है शाम का, सारे बर्तन मैंने वॉश कर दिए। Chilli potato बहुत ही स्वादिष्ट बना था, सॉसी था, क्रंची था, बहुत ही अच्छा था। आप ज़रूर से बनाइएगा, आपकी फैमिली में सबको पसंद आएगा। और अब हम आ चुके हैं इस वीडियो के एंड पे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Bye bye.